अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आपका हमारे YouTube channel chemistry point by Dr. C.V Sir में स्वागत है। आज हम आपको एल्डिहाइड कीटोन का लेक्चर नंबर 20 पढ़ाएंगे। इससे हमने प्रीवियस वीडियो में आपको ऑक्सीडेशन बताया था। ऑक्सीडेशन हमने बताया था आपको फेलिंग सॉल्यूशन और टॉलेन सॉल्यूशन के द्वारा। आज एक very very most important oxidation है जिसको हम बोलते हैं <clears throat> Oxidation of methyl ketone, यानी ऐसा ऑक्सीडेशन जिसमें एक मिथाइल, मिथाइल ग्रुप होना बहुत अत्यावश्यक है। ये एनसीईआरटी में बिल्कुल प्रॉपर तरीके से दिया है। वहाँ पे हमने टॉलेन रिएजेंट और फेलिंग सॉल्यूशन दोनों से कराया, उसके बाद तुरंत एनसीईआरटी में दे रखा है। ये एनसीईआरटी आप बुक को फॉलो करिए। देखिए साइट बुक आप कोई सी फॉलो कर सकते हो, जो भी आपके स्कूल में चल रही हो उसे चला सकते हो, बट एनसीईआरटी पढ़ना मत भूलिए, क्योंकि सारी चीज़ें एनसीईआरटी बेस होती हैं, क्योंकि एनसीईआरटी जड़ है, साइट बुक तो उसकी शाखाएं हैं। तो साइट बुक आपके स्कूल में जो चले उसे पढ़िए, और साइट बुक की आपको ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी अगर आप हमारे नोट्स और आप खुद सेल्फ सारे नोट्स बना रहे हैं तो। तो देखिए आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सबसे पहले आप, अ, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि जब भी मैं लाइव या ऑनलाइन पढ़ाऊं तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। तो आपका शेयर करना एक फ़र्ज बनता है, मेरा निवेदन है। शेयर करने से, आपके एक शेयर करने से किसी भी स्टूडेंट का बहुत ज़्यादा ही प्रॉफिट हो सकता है। तो देखिए आज का जो टॉपिक है वो है <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, Oxidation of methyl ketone. Ketones बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी जिसको बोलते हैं मेथिल कीटोन का haloform अभिक्रिया द्वारा ऑक्सीकरण, haloform अभिक्रिया द्वारा ऑक्सीकरण, इसको हम haloform test भी बोल देते हैं। Haloform test बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी ये सिंपल सी बात आप ये समझ लीजिए, मेथिल कीटोन का हेलोफॉर्म अभिक्रिया द्वारा ऑक्सीकरण, यानी यहाँ एक बात हम ये भी समझेंगे हेलोफॉर्म अभिक्रिया क्या होती है। हेलोफॉर्म अभिक्रिया हम एक बार हेलो एल्केन में बता चुके हैं, बट यहाँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हेलोफॉर्म अभिक्रिया, यानी इसको बोलते हैं Oxidation of methyl ketone या haloform test. इस रिएक्शन को हम हेलोफॉर्म भी टेस्ट बोलते हैं। एनसीईआरटी में इस तरीके से लिखा हुआ है मेथिल कीटोन का हेलोफॉर्म अभिक्रिया द्वारा ऑक्सीकरण। तो ऑक्सीकरण का मतलब तो आपसे पहले ही हमने बता चुका है, या ऑक्सीजन ऐड होती हो या ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ता हो, हाइड्रोजन रिमूव होती हो, उसे क्या बोलते हैं हम, ऑक्सीडेशन बोलते हैं। तो लेकिन आज जो हम ऑक्सीडेशन बताने के लिए जा रहे हैं, हमारे पास ऐसा कीटोन होना चाहिए जिसमें एक मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट हो। अगर मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट है तो उसका ऑक्सीडेशन होगा और वो haloform reaction भी इंडिकेट करेगा। अगर मिथाइल ग्रुप नहीं है, ऐसा कीटोन है तुम्हारे पास, तो वो ऑक्सीडेशन वेरीफाई नहीं करेगा, वो शो नहीं करेगा। तो देखिएगा, सबसे पहले जो एनसीईआरटी में जो रिएक्शन दे रखी है उसको समझेंगे, फिर मैकेनिज्म को समझेंगे, फिर अदर एग्जाम्पल भी समझेंगे। तो देखिए हमसे जुड़ जाइए मन लगाकर, नोट्स अपने हाथों से साथ के साथ बनाते चलिए। जब चैप्टर फिनिश होगा तब आपको पूरे फुल चैप्टर के नोट्स, एक्सरसाइज सब कुछ दिया जाएगा। <clears throat> तो देखिएगा हमने क्या बताया, हमारे पास कोई ऐसा कीटोन हो जिसके पास मिथाइल ग्रुप हो, ये है मिथाइल ग्रुप और ये है कार्बोनिल कार्बन, कार्बोनिल कार्बन, और इसको हम कीटोन ग्रुप भी कहते हैं। क्या कहते हैं? कीटोन। मैंने क्या बोला, यानी यहां ऑक्सीडेशन तभी पॉसिबल है, ये haloform reaction तभी देगी, ये haloform test तभी देगी जब हमारे पास कोई ऐसा कीटोन हो जिसके पास मिथाइल ग्रुप होना चाहिए, और यहां आपके पास मिथाइल ग्रुप है। तो देखिए इस रिएक्शन को कराने के लिए हमें क्या जरूरत पड़ेगी, यहां पे हमें हेलोजन तीन मोल चाहिए। कितने चाहिए? तीन मोल, फिक्स है, तीन मोल हेलोजन चाहिए सबसे फर्स्ट टाइम, और सेकंड टाइम चार मोल NaOH चाहिए, बेस चाहिए हमें फोर मोल। ऐसा मैं मैकेनिज्म में बताऊंगा फोर मोल ही क्यों जरूरत पड़ी, ठीक है, ये चीजें जरूरत पड़ेगी, तब ये एसिटिक सॉल्ट बनाएगा। क्या बनाएगा? Acetic salt, O N A plus C H X three, इसी को बोलते हैं हेलोफॉर्म। क्या बोलते हैं? हेलोफॉर्म। सब मैकेनिज्म से बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। इसे बोलते हैं एसिटिक सॉल्ट, एसिटिक सॉल्ट्स, ठीक है। ये है haloform reaction, यानी हमारे पास कोई ऐसा कीटोन होना चाहिए जिसमें मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट हो, इसीलिए इसे क्या बोलते हैं, मिथाइल कीटोन, इसको बोलते हैं मिथाइल कीटोन। इस आर की जगह तो आप कुछ भी जोड़ दीजिए, नो प्रॉब्लम, बट आपके पास एक मिथाइल ग्रुप होना ही चाहिए, तभी ऐसा रिएक्शन होगी, अदरवाइज ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। अब ये तो मैंने बताई आपको रिएक्शन, अब एनसीईआरटी में किस तरीके से ये लिखी हुई है उस चीज़ को समझिए। एनसीईआरटी में आपके पास एक ऐसा कीटोन है जिसके पास मिथाइल ग्रुप है, ठीक है, ये मिथाइल ग्रुप है, और आपके पास सोडियम हाइपोहेलाइड है, और क्या है, सोडियम हाइपोहेलाइड। तो सोडियम हाइपोहेलाइड ये होता है, दैट इज सोडियम हाइपोहेलाइड। इसको क्या बोलते हैं, सोडियम हाइपोहेलाइड। सोडियम हाइपोहेलाइड इस मिथाइल कीटोन से रिएक्शन करेगा और बनाएगा एसिटिक सॉल्ट, बनेगा वही एसिटिक सॉल्ट ही बनेगा, दैट इज एसिटिक सॉल्ट। अभी टेंशन मत लो, इसको बताएंगे मैकेनिज्म में बना कैसे। एक्स थ्री, ये क्या है आपका हेलोफॉर्म और ये क्या है आपका एसिटिक सॉल्ट। ये एनसीईआरटी में बिल्कुल फिक्स दी है। अब सबसे बड़ी बात इंपॉर्टेंट है, दो बार से लगातार रिएक्शन आ रही है UPBOARD एंड CBSC BOARD में, यानी हाइपोहेलाइड बना कैसे, मैं आपको बताता हूं ये बना कैसे। मैंने यहां पे देखिए ये यूनिट ली, जरा समझिए, हमारे पास एक्स टू हेलोजन है और क्या है एन ए ओ एच। अब ये रिएक्शन है, अब इस रिएक्शन को हर बच्चा नहीं बता सकता, भूल जाता है, रट लेते हैं। और इस बार भी ये UPBOARD में आई थी और इससे पिछले UPBOARD में भी आई थी, बच्चे लेकिन नहीं कर पाए। तो इसे देखिए ये होती कैसी है, that is water molecules reaction. मेरे इनऑर्गेनिक के कुछ कन्वर्जन पड़े हुए हैं, वहां से आप इसे सेटिस्फाई कर सकते हो। देखिए ये तो आयन में एक्सचेंज हो जाएगा, इस पर नेगेटिव चार्ज है और इस पर पॉजिटिव, बट ये नहीं होगा। तो इसमें आप क्या मिलाएंगे, इसमें वाटर मिला दीजिए। क्या मिलाएंगे, वाटर। वाटर मिलाने पर ये पता है क्या बनाएगा, एच टू एक्स टू ओ। इसको दो फेमस फेमस चीजों में आप ब्रेक कर लीजिए। देखिए दो फेमस फेमस चीजों में ब्रेक हो जाएगा, ये बनेगा एच एक्स और दूसरा बनेगा एच ओ एक्स। इसको बोलते हैं हाइपोहेलाइड। ये क्या होता है, हाइपोहेलाइड एसिड होता है और ये हेलोजन एसिड होता है। जब ये इससे रिएक्शन करेगा, ये अगर इससे एच एक्स रिएक्शन करेगा तो ये बनाएगा एन ए एक्स और बनाएगा वाटर फर्स्ट टाइम। ओके, जब ये रिएक्शन करेगा तो यहां क्या बनाएगा, एन ए ओ एक्स और क्या बनाएगा, वाटर प्लस ये, ठीक है। तो यहां पे इसको हमें लेने की जरूरत नहीं है, तो इसको क्या बोलते हैं हम, sodium hypohalite, that is सोडियम हाइपोहेलाइड। तो इसका मतलब है इन दोनों की जगह हम क्या ले लेते हैं, सोडियम हाइपोहेलाइड। ये एनसीईआरटी में दे रखा है। ये हेलोजन है, हेलोजन में वाटर मिलाया और ये दो फेमस फेमस एसिडों में हमने ब्रेक कर लिया। इसको बोलते हैं हाइड्रोजन हाइड्रोक्लोरिक एसिड या हाइड्रोजन या हेलोजन एसिड, इसको बोलते हैं हाइड्रोजन हाइपोहेलाइड। क्या बोलते हैं? हाइड्रोजन हाइपोहेलाइड बोलते हैं। तो यहाँ पे ये रिएक्शन नहीं करता, ये रिएक्शन करता है, इससे ये बना। तो यही haloform test देता है। क्या देता है? ये देता है haloform test. Okay, I hope ये बात आपको क्लियरली समझ में आ गई होगी। मैं अब आपको मैकेनिज्म से क्लियर करूंगा कि ऐसा हुआ कैसे, ऐसा हुआ कैसे। तो देखिएगा जरा, तो दोबारा एक बार समझ लीजिएगा। हमारे पास ऐसा कोई कीटोन होना चाहिए जिसमें मिथाइल ग्रुप हो, तभी haloform test पॉसिबल है। और हम तीन यूनिट क्या लेंगे, हेलोजन लेंगे और चार यूनिट यानी चार मोल NaOH लेंगे। अगर इन दोनों को रिएक्टेड करा दिया जाए, इन दोनों की रिएक्शन करा दी जाए, तो यहाँ जो हमें कंपाउंड मिलेगा वो NaX plus NaOx plus water बनेगा। तो यहाँ पे एनसीईआरटी में इसको लिया है, बट ये जनरली है, ये मैकेनिज्म में क्लियर होगा ऐसे क्यों हुआ। तो ये बात मैं दोनों ही बता चुका हूँ, ये एनसीईआरटी बेस है और ये मैंने बनाई है वो है, ठीक है। इससे क्लियरली समझ में आता है, लेकिन ऐसा हुआ कैसे ये बात समझनी है आपको। इसी को बोलते हैं haloform test. ये, ये क्या बनाता है, haloform बनाता है। ऐसा हमने क्लोरोफॉर्म बनाने में आपको बताया था हेलो एल्केन चैप्टर में, ठीक है। अभी मैं haloform test बिल्कुल क्लियर करूंगा, ठीक है। ये haloform है, इसी को बोलते हैं haloform. और haloform इस एक्स की जगह आप फिर कल बाहर आई किसी को भी ले सकते हो। इनमें अब चाहें तो C H X F three हो, इसको बोलते हैं फ्लोरोफॉर्म। चाहे C H C L three हो, इसको बोलते हैं क्लोरोफॉर्म। चाहे C H B R three हो, इसको बोलते हैं ब्रोमोफॉर्म। चाहे सी एच आई थ्री हो, इसको बोलते हैं आयोडोफॉर्म। केवल आयोडोफॉर्म येलो पीपीटी देता है, केवल ये, ये क्या देता है, येलो पीपीटी देता है, येलो पीपीटी। इसमें से येलो कलर के प्रिसिपिटेट प्राप्त होते हैं, कलर रंगहीन येलो प्रिसिपिटेट बनते हैं केवल इसके, और बाद बाकी ये तीनों कलर लेस होते हैं। ये कैसे होते हैं, तीनों कलर लेस होते हैं, ये बात याद रहे। ये iit लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि इनके टेस्ट बताइए। ये तीनों कलरलेस होते हैं, बट ये वाला जो आयोडोफॉर्म होता है ये कैसा येलो पीपीटी देता है। ओके, इस रिएक्शन से ये भी हमें पता चलता है। इस रिएक्शन का आप पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब मैं इसकी मैकेनिज्म को बताऊंगा, फिर और विचार करेंगे इन चीज़ों पर।
तो हमें ये तो पता चल गया कि haloform reaction, haloform test कब पॉसिबल है। हमारे पास कोई ऐसा कीटोन होना चाहिए जिसमें मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट हो, तभी ये रिएक्शन पॉसिबल है। अगर मिथाइल ग्रुप नहीं होगा तो ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। तो देखिए इसकी मैकेनिज्म्स को, क्रियाविधि देखिए, मैं एक बार तुमसे फिर क्लियरली कर दूं, मैकेनिज्म्स नहीं आती, बट हमें मैकेनिज्म सीख के हम सारी रिएक्शनों को बहुत अच्छे से सीख सकते हैं। बहुत टीचर्स ऐसे होते हैं जो मैकेनिज्म्स नहीं बताते, बट आपको सीखनी है, मैकेनिज्म सीखनी है। मैकेनिज्म सीखने से आपकी केमिस्ट्री बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगी। But mechanisms BSc second year में आती हैं, फर्स्ट ईयर में आती हैं, कुछ सेकेंड ईयर में सबसे ज़्यादा पूछी जाती हैं, बट आपको अभी से सीखना है। ये चीज़ सीखेंगे आप तभी केमिस्ट्री को बहुत ईजीली समझ सकते हैं। तो देखिएगा, हमारे पास ऐसा कीटोन चाहिए हमें जिसमें मिथाइल ग्रुप हो। ये काफ़ी, ये मैं हाइड्रोजन को ऐसे लिख रहा हूँ क्योंकि ये एसिटिक नेचर इंडिकेट करेगी, ये एसिटिक नेचर इंडिकेट करेगी। अब पिक्चर में मैंने बताया था, वहाँ जनरली एक बात बताई थी मैंने, R C double bond O C H three, इसमें आपकी आ, सबसे पहले एक्स थ्री था, कितने यूनिट था, तीन यूनिट था, एक्स टू, और दूसरे नंबर पे था एन ए ओ एच, वो कितने यूनिट था, फोर यूनिट था। इनसे मिलकर जो कंपाउंड बना था वो R C double bond O N A plus haloform बना था। ठीक है, ये रिएक्शन थी। बट ये मैकेनिज्म्स के द्वारा हमें क्लियर करना है ऐसा कैसे हुआ। ये बहुत ज़्यादा इंडी, एसिडिक नेचर इंडिकेट करेगा तो ये H plus देगा, तो ये H plus देगा तुरंत ये किस में चेंज हो जाएगा, कार्बोएनायन। हमारे पास एक कार्बन ऐसा होता है जिस पे नेगेटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज होता है, एक कार्बन ऐसा होता है जिस पे नेगेटिव चार्ज होता है। इसे कार्बोएनायन कहते हैं, इसे कार्बोकैटायन कहते हैं। कोई पूछता है what is this carbocation, तो आप बताएंगे ऐसा कार्बन जिस पर पॉजिटिव चार्ज हो। कोई पूछता है कार्बोएनायन, ऐसा कार्बन जिस पर नेगेटिव चार्ज हो। ये बात आप समझ लेनी चाहिए, कार्बोकैटायन एंड कार्बोएनायन क्या होता है, that is clear. तो कार्बो देखो कैटायन इन कैटायन, एनायन का मतलब नेगेटिव, कैटायन का मतलब पॉजिटिव, धनात्मक कार्बोकैटायन और ऋणात्मक कार्बो। ठीक है, ये बात क्लियर समझ लो। अब इस समय क्या होगा, अब हमारे पास NaOH आता है, एक यूनिट NaOH आता है। NaOH का काम क्या होता है, OH देना। ये क्या देगा, OH माइनस देगा। क्या देगा, OH माइनस। OH माइनस इस हाइड्रोजन को अपनी ओर एब्जॉर्ब कर लेगा, इसे अपनी ओर खींच लेगा, तो अपनी ओर खींच लेगा तो ये अपने इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर ले लेगा, सिंपल सी बात है। तो यहाँ से आप देखिए क्या निकलने वाला है, वाटर बन गया, ये वाटर बाहर चला जाएगा। अब हमारे पास कुछ स्पेसी इस तरीके की बन के तैयार हो गई।
C H two. इस कार्बन पर माइनस आ गया और ये क्या बन गया, कार्बो एनायन। अब कार्बो एनायन को किसकी जरूरत है, ये एज ए न्यूक्लियोफाइल का वर्क करेगा। अब इसी समय एक यूनिट हेलोजन आता है, क्या आता है, हेलोजन। अब हेलोजन आता है एक्स बॉन्ड एक्स। अब इसमें अगर हम विदलन इसको कराएं, अगर ये इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींच ले तो इस पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और इस पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आएगा, तो ये हेलोजन इस जगह जुड़ जाएगी, ये हेलोजन इस पे जाके जुड़ेगी और यहाँ से एक हेलोजन अलग हो जाएगी, एक हेलोजन ये वाली अलग हो जाएगी माइनस वाली। ये हेलोजन यहाँ से जो एन ए प्लस बचा, जो यहाँ से क्या बचा हमारे पास, एन ए प्लस बचा और हेलोजन जे, ये दोनों मिलकर आपस में, ये दोनों मिलकर आपस में क्या बना देंगे, माइनस एन ए एक्स, ये अलग हो जाएगा एक यूनिट। बात को समझना, ये अलग हो गया। अब हमारे पास क्या बचा भाई, R C double bond C H two X, ये बन गया। यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन हमारे पास फिर भी है, अल्फा हाइड्रोजन है या नहीं, यानी कीटोन ग्रुप के दो अल्फा हाइड्रोजन है, दो अल्फा हाइड्रोजन को मुझे दोबारा रिमूव करना है, तो मैं एक सिंपल सी बात में ऐसा करता हूं, यहाँ दो अल्फा हाइड्रोजन है तो मैं दो ओ एच ले लेता हूँ, यानी दो यूनिट एन ए ओ एच दोबारा ले लेता हूँ। दो यूनिट एन ए ओ एच लूंगा तो दो हेलोजन भी चाहिए यहाँ जोड़ने के लिए, तो दो ही हेलोजन ले लेता हूँ। तो यहाँ से क्या होगा, इस, इस हाइड्रोजन से हटाने के लिए हमें दो ओ एच चाहिए माइनस। अब ये दोनों मिलकर यहां से वाटर को रिमूव करेंगे। कितने यूनिट वाटर रिमूव हो गया, two unit, two unit water remove हो गया। अब क्या होगा, इन दोनों की जगह, इन हाइड्रोजन की जगह कौन आ, कौन आ, ले लेगा, हेलोजन ले लेगा, क्योंकि ये हटेंगे तो हेलोजन आएंगे, बिल्कुल एज ए इसकी तरह, इसकी मैकेनिज्म की तरह, जैसा कि मैंने यहाँ बताया, इसी तरीके से ये हाइड्रोजन दोनों निकल जाएंगे। तो यहाँ जो कंपाउंड बनने के लिए तैयार है वो ये हो गया सी एक्स थ्री, ये कंपाउंड बन के यहाँ तैयार हो गया। बहुत सिंपल सी बात है, ये बॉन्ड इधर टूटेगा, ये बॉन्ड इधर आएगा। अब ये क्या होगा, अब यहाँ क्या होने वाला है, इस ये कार्बन बहुत अच्छी पॉजिटिव हो गई, इस कार्बन पर बहुत अच्छा पॉजिटिव चार्ज आ गया है इस वाली कार्बन पर, क्योंकि एक तो इस पे ऊपर ऑलरेडी यहाँ तीन हेलोजन जुड़े हुए हैं और यहाँ ऑलरेडी ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी काफ़ी अच्छी होती है। तो ये, ये जो कार्बन है ये बहुत अच्छा क्या बन गया, कार्बोकैटायन बन गया, यानी धनायन बन गया, ये कार्बोधनायन बन गया। अब क्या होने वाला है, अब यहाँ आप समझेंगे, बहुत अच्छे से समझना है। अब पिक्चर में दोबारा कौन आता है, एन ए ओ एच आता है। कौन आता है, एन ए ओ एच आता है। अब एन ए ओ एच क्या करेगा, अब पिक्चर में क्या होगा, NaOH आएगा। अब ये वाला इस, इस कार्बन को OH की जरूरत है, OH माइनस की, क्योंकि ये पॉजिटिव है, इसे OH माइनस मिल जाएगा और ये यहाँ से अलग हो जाएगा, ये अलग होने वाला है, ये अलग होने वाला है। तो अब देखिए क्या कंडीशन, कंडीशन कैसी बन रही है। तो यहाँ पे जो कंडीशन बनी वो R C double O O H और plus C X three minus, ये अलग हो गया, ये कंडीशन अलग हो गई। अब ये क्या बन गया, ये तो भैया एसिटिक एसिड बन गया, एसिटिक, एसिटिक एसिड नेचर में पहुंच गया। अब एसिटिक एसिड नेचर में पहुंच गया तो अब क्या होगा, अभी क्या NaOH लिया तो यहाँ पे क्या बचा, Na plus बचा। अब यहाँ क्या होगा, बहुत अच्छी बात, इसको एक हाइड्रोजन की जरूरत है तो ये वाला हाइड्रोजन निकल के इससे जुड़ जाएगा और इस पे आके ये सोडियम अटैच हो जाएगा। अगली कंडीशन में फॉर्मेशन नेक्स्ट कंडीशन का चल रहा है। अब ये क्या बन गया भैया, C H X three, C H X three बन गया, क्योंकि इसे हाइड्रोजन की जरूरत है और हाइड्रोजन एसिड इसे तुरंत एप-, अप्लाई कर देगा, तुरंत दे देगा हाइड्रोजन। ये बन गया। प्लस क्या बनेगा, प्लस क्या बचा, R C double O O N A, इसको बोलते हैं एसिडिक सॉल्ट। क्या बोलते हैं, acidic salt, acidic salt, that is clear. ये है इसकी मैकेनिज्म, और मैकेनिज्म से मैं तुम्हें फिर कह रहा हूँ, मैकेनिज्म सीखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैकेनिज्म से सारी चीज़ें हमारी स्ट्रांग हो जाती हैं। ठीक है, तो आप देखिए दोबारा समझिएगा, बहुत सिंपल है, कुछ नहीं है। सबसे पहले हमारे पास कोई ऐसा कीटोन होना चाहिए जिसमें मिथाइल ग्रुप हो, मिथाइल ग्रुप है। अब यहाँ ये तीनों हाइड्रोजन अल्फा हाइड्रोजन है, ये कौन से हाइड्रोजन है, अल्फा हाइड्रोजन। और अल्फा हाइड्रोजन जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा एसिडिक होते हैं, इनका नेचर एसिडिक होता है, एसिडिक नेचर के होते हैं जी, ये एसिडिक नेचर के होते हैं। एसिडिक नेचर में अब, अब ये एसिडिक नेचर है, ये बेस है, तो भैया एसिड और बेस मिलके सॉल्ट ही तो बनाते हैं, सिंपल सी बात है। अब यहाँ से क्या होगा, ये तुरंत ओ एच, ओ एच यहाँ के हाइड्रोजन से रिएक्ट करेगा, क्या बना देगा, वाटर निकाल देगा। अब यहाँ पे भी एक यूनिट वाटर निकल गया, एच टू, एक यूनिट तीन यूनिट वाटर बन गया। अब मैंने बोला था कि मैं आपसे प्रैक्टिकली बता दूंगा। देखो हेलोजन, दो यूनिट हेलोजन जे और एक यूनिट हेलोजन जे, तो कितनी यूनिट हो गई, तीन, तीन यूनिट ये लग रही है। एन ओ एच चार यूनिट हो गया, कैसे हो गया, एक यूनिट ये हो गया पहली यूनिट, दो यूनिट ये हो गई और एक यूनिट ये हो गई, टोटल जोड़ो कितनी, चार यूनिट हो गई, चार यूनिट यूज हो रही हैं। मैंने बताया था ऐसा मैकेनिज्म में क्लियर हो जाएगा I hope. अब तीन यूनिट वाटर निकल गए, ऐसा मैंने एनसीईआरटी रिएक्शंस में बताया था। देखो एक दो यूनिट वाटर जे और एक यूनिट जे, तीन यूनिट हो गया। इसको डायरेक्टली अगर रिएक्शन को देखा जाए तो आप इसे इस तरीके से मेंटेन कर सकते हो। बहुत सिंपल सी बात है इस रिएक्शन को मेंटेन करने के लिए। क्या है रिएक्शन, देखिए सी एच थ्री ऐसे लिख लीजिए, R C double bond O C H three plus three unit halogen और four unit N A O H. अब क्या बनेगा इससे, R C double bond O N A plus C H X three plus, अब N A C L, three N A C L निकल गए, क्योंकि यहाँ पे भी तो निकले थे तीन, एक एन ए सी एल इधर और एक इधर, तो प्लस थ्री एन ए एक्स और प्लस थ्री वाटर यूनिट। ये पूरी इसकी डायरेक्ट रिएक्शन है, ऐसे समझ सकते हो, ये है इसकी डायरेक्ट रिएक्शन, ठीक है। इसी को हम बोलते हैं haloform test, इसके द्वारा ही हम haloform test बोलते हैं। इसीलिए इस रिएक्शन का नाम क्या है, oxidation of methyl ketone and haloform test. इसमें हेलोफॉर्म बनता है, क्लोरोफॉर्म बनता है, आयोडोफॉर्म बनता है, ब्रोमोफॉर्म बनता है, हम इन कोई सा भी बना सकते हैं। That is clear. ये मैकेनिज्म्स है, मैकेनिज्म्स को बहुत अच्छे से समझिएगा और इसकी प्रैक्टिस जरूर करिए। बिना प्रैक्टिस के आप कुछ नहीं कर सकते, कितना भी पढ़ लेना, आप इसकी प्रैक्टिस करिए जिससे कि आपकी ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से स्टेबल हो जाएं। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब मैं इसकी कुछ डायरेक्ट रिएक्शंस बताऊंगा। तो आपको मैकेनिज्म्स क्लियर हो गई होगी। तो अब मैं एक डायरेक्ट रिएक्शन यहाँ पे कैसे कैसे ये फॉलो होती है इस चीज़ को भी मैं बताऊंगा। देखिए अब हमारे पास क्या है, मैं डायरेक्टली बता देता हूँ। R C double bond C H three plus three unit halogen four unit N A O H, क्या बनेगा, एसिटिक सॉल्ट बनेगा, प्लस क्या बनेगा, सी एक्स थ्री, इसको हेलोफॉर्म कहते हैं, हेलोफॉर्म कहते हैं, प्लस वाटर बनेगा three unit, plus N A X बनेगा थ्री यूनिट। ये है डायरेक्ट रिएक्शन इसकी, ठीक है। इसको आप ऐसे भी आप क्लियर कर सकते हो, ये विद मैकेनिज्म्स भी मैंने आपको बताई। अब मैं आपको कुछ रिएक्शंस ऐसी बताने के लिए जा रहा हूँ जहाँ से आप, आपसे पूछा जाए क्या यहाँ ये मिथाइल एस, मिथाइल ऑक्सीडेशन है या नहीं, आप जरा सोच के बताएंगे। देखिएगा हमारे पास C H three C O H H bond है, तो क्या इसमें ये वाला ऑक्सीडेशन पॉसिबल है? अब यहाँ क्या होगा, C H three C एच ओ एच और सी एच थ्री, इस तरीके से। ये क्या है, ये टू डिग्री अल्कोहल है, ये है two degree alcohol, two degree alcohol. अगर टू डिग्री अल्कोहल का हम ऑक्सीडेशन करा दें तो हमें पता है ऑक्सीडेशन कराने पर क्या बना था कि एसीटोन बना था, C H three C double bond O C H three, ये बना था। दैट इज क्लियर। तो यहाँ पे क्या है, ये मिथाइल ग्रुप है, दैट इज मिथाइल ग्रुप। हमने बताया था Haloform reaction वही इंडिकेट करेगा, हमारे पास ऐसा कीटोन होना चाहिए जहां मिथाइल ग्रुप हो। यहाँ तो दो दो मिथाइल ग्रुप है और दोनों जगह हाइड-, अल्फा हाइड्रोजन है, कोई सा भी कर सकता है। अब इसके पास क्या है, आप थ्री यूनिट सी एल टू ले लो plus four unit N A O H ले लो, डायरेक्ट रिएक्शन पॉसिबल है। क्या क्या निकलने वाला है, three unit N A C L निकलने वाला है, थ्री यूनिट वाटर निकलने वाला है, ये तो अभी मैंने बताया, ये आया। और बनने क्या बने, क्या बनेगा, C H three C double O N A plus C H C L three, जिसको हम क्या बोलते हैं, chloroform, chloroform. That is clear. तो ये रिएक्शन कौन सी इंडिकेट कर रही है, यानी इस तरीके से यहाँ मिथाइल ग्रुप है, इसकी जगह कुछ भी जोड़ सकते हैं, तो इसकी जगह भी मैंने मिथाइल ग्रुप जोड़ दिया। ये भी रिएक्शन जो इंडिकेट कर रही है, ये कौन सी रिएक्शन इंडिकेट कर रही है, ये भी आपको Haloform test या Haloform reaction इंडिकेट कर रही है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को समझने की कोशिश करिएगा। ओके, इसी तरीके से मैं अगर बात करूं C H three C H two C C H two C H three, क्या ये रिएक्शन यहाँ पॉसिबल है? नहीं। क्यों? क्योंकि हमने बोला हमारे पास ऐसा कीटोन चाहिए जहां मिथाइल ग्रुप हो एक, और यहाँ ये मिथाइल नहीं है, एथाइल ग्रुप है, तो यहाँ पे ये Haloform reaction इंडिकेट नहीं करेगी। इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। इस रिएक्शन को क्लियर करिए। अब नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।